राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर शनिवार के दिन माघ शीर्ष की अमावस्या तिथि को लगने जा रहा है। दोस्तों, ग्रहण के दौरान किया गया कोई भी वशीकरण उपाय बहुत ही अचूक और बहुत ही प्रचंड होता है। अगर आप इस उपाय को ग्रहण के दौरान कर लेते हैं तो यकीन मानिए वो व्यक्ति आपका गुलाम हो जाएगा। आप उससे कोई भी कार्य करवा सकते हैं। दोस्तों, इस उपाय को उसी विधि से करना है जिस विधि से हम आपको बता रहे हैं। और ग्रहण का जो समय रहेगा, देखिए सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से प्रारंभ होगा और दोपहर को तीन बजकर सात मिनट तक रहेगा। तो आपको ग्रहण के दौरान ही इस उपाय को करना है। यह साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है और सूर्य ग्रहण का सभी राशियों पर प्रभाव अवश्य रहता है। दोस्तों, ग्रहण के दौरान अगर आप वशीकरण करते हैं तो यकीन मानिए आपको कोई भी तांत्रिक क्रिया, कोई भी वशीकरण करने की आवश्यकता नहीं होती। इस उपाय को आप किसी के लिए भी कर सकते हैं, अपने प्रेमी के लिए, अपने पति के लिए या पति अपनी पत्नी के लिए, किसी के लिए भी किया जा सकता है, लेकिन आपको उसी विधि से करना है जिस विधि से हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, यह सूर्य ग्रहण देखिए भारत में दिखाई नहीं देगा, इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा, लेकिन सूर्य ग्रहण पूरे ब्रह्मांड में इसका प्रभाव रहता है, सभी दिशाओं में इसका ब्रह्मांड में असर रहता है। इसीलिए ग्रहण के दौरान जो वशीकरण उपाय हम आपको बता रहे हैं इसको करेंगे तो यकीन मानिए वो व्यक्ति आपके वश में अवश्य हो जाएगा। दोस्तों, केवल आपसे इतना ही निवेदन है कि इस उपाय का प्रयोग आप गलत भावना से ना करें। आप अपने गृहस्थी को बचाने के लिए या आप अपने प्रेम को पाने के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सुबह 11 बजे से ये ग्रहण प्रारंभ हो रहा है, तो आप सुबह 11 बजे इस उपाय को करें। इस उपाय को करने के लिए आपको देखिए स्नान करके स्वच्छ होकर ही इस उपाय को करना है। आपको एक तांबे का लोटा या गिलास ले सकते हैं, उसमें आप शुद्ध जल भरें और उस गिलास या लोटे पर आपको अगर आपके पास लाल कपड़ा है तो लाल कपड़ा आपको लपेट लेना है। कलावे की सहायता से उस कपड़े को बांध दें और उस लोटे को आपको देखिए अपने सीधे हाथ में रखना है। और साथ ही आपको जो हम वशीकरण का बहुत ही अचूक प्रचंड मतलब मंत्र बता रहे हैं उससे आपको इसको सिद्ध कर लेना है। दोस्तों, आपको पूरब दिशा की तरफ मुंह करके बैठना है और अपने सीधे हाथ में उस तांबे के लोटे को या गिलास जो भी आपने लिया है उसको रख लेना है और इस मंत्र का आपको 108 बार उच्चारण करना है। ओम हाम ह्रीम होम स सूर्याय सम्मोहन सफल कुरु नमः।
ओम ह्राम ह्रीम ह्रोम स सूर्याय सम्मोहन सफल कुरु नमः। दोस्तों, इस मंत्र को आपको गलत उच्चारण नहीं करना है। आप इस मंत्र को देखिए किसी कागज़ पर लिख लें या याद कर लें। ये सूर्य का बहुत ही अचूक मतलब जो तांत्रिक क्रिया द्वारा वशीकरण किया जाता है उसको सम्मिलित करके बनाया गया मंत्र है। इस मंत्र का उच्चारण करने से वो जो जल आपने अपने हाथ में रखा है वो वशीकरण हो जाएगा, यानी अभिमंत्रित हो जाएगा। उसके बाद 108 बार इस मंत्र का जाप करने के बाद उस लोटे को या गिलास को आपको खुले स्थान में रख देना है जहां पर सूर्य की किरणें पड़ती हों। दोस्तों, आप अपने घर की बालकनी में रख सकते हैं। देखिए, तीन बजकर सात मिनट तक यह ग्रहण रहेगा, तो आपको साढ़े तीन बजे तक इस गिलास को या लोटे को खुले में रख देना है। आप अपने घर की छत पर रख दें या बालकनी में रख दें और उसके बाद आप अपना कोई भी काम कर सकते हैं। दोस्तों, बस आपको इस मंत्र द्वारा इस जल को अभिमंत्रित कर देना है और उसके बाद ग्रहण समाप्त होने तक आपको खुले में रखना है। दोस्तों, ये करने के बाद आपको ये जल लेना है और जिस भी व्यक्ति से आप मतलब जिसके लिए कर रहे हैं, चाहे वो आपका पति है, चाहे आपका प्रेमी है, प्रेमिका है या आपकी पत्नी है, उस व्यक्ति को इस जल में से अगर आप वो पूरा पी लेता है तो बहुत ही अच्छा है। अगर वो पूरा नहीं भी पीता है, अगर एक घुट भी इस पानी को पी लेता है तो यकीन मानिए वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा। दोस्तों, जब भी कुछ खिलाकर या पिलाकर अगर हम मतलब किसी को वशीकरण करते हैं तो बहुत जल्दी इसका असर होता है, क्योंकि उसका सीधा असर उसके शरीर पर होता है। तो इसीलिए आपको कोशिश करनी है कि ये पूरा जल वो व्यक्ति पी जाए। अगर पूरा जल नहीं भी पीता है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके भी दो मतलब दो बारी में उसको पिला दें। और अगर वो एक घुट भी इसका पी लेता है तो यकीन मानिए वो आपका गुलाम हो जाएगा, आपके वश में हो जाएगा, आपके कहे अनुसार चलेगा। आप दोनों के बीच में इतना अधिक मतलब प्रेम बढ़ेगा, क्योंकि वो व्यक्ति कभी भी आपसे बेवजह कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं करेगा। दोस्तों, ग्रहण के दौरान किया गया वशीकरण बहुत ही प्रचंड वशीकरण होता है। और ये जो मंत्र हमने आपको बताया है, देखिए तांत्रिक क्रिया द्वारा और भगवान सूर्य का मंत्र है, जिससे कि वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको मंत्र का सही उच्चारण करना है और 108 बार ही इसका उच्चारण करना है। दोस्तों, 108 बार से कम भी नहीं करना है। चाहे तो आप अपनी उंगलियों पर या कोई माला रख लें, जिससे कि आपको सही मंत्र का उच्चारण हो और संख्या भी सही होनी चाहिए, यानी 108 बार ही आपको इसका उच्चारण करना है। दोस्तों, इस उपाय को जरूर करके देखिए, आपको 101% ये पानी पीते ही असर होता हुआ नजर आएगा। आपको खुद ही मतलब वो व्यक्ति आपके वश में नजर आएगा। दोस्तों, इस उपाय को करें और लाभ प्राप्त करें। और आगे की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आप सभी को राधे राधे।